हेलो स्टूडेंट्स, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आ रहा है CA Foundation June 24 exam related. सबसे पहले ध्यान से बातें को सुन लेना। अब से सीए फाउंडेशन का एग्जाम जितना भी आगे होगा, चाहे जून में हो रहा है, सितंबर 24 में हो रहा है, या आपके जानकारी के लिए बता दे जनवरी 25 में हो रहा है, हर अटेम्प्ट में तीन मॉक टेस्ट का एग्जाम होगा। पहले कितना होता था, ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा, दो दो बार। तो जून 24 से ही तीन बार लागू हो गया। कब कब हो रहा है? पहला मॉक टेस्ट तो हो चुका है, मॉक टेस्ट सीरीज वन। दूसरा मॉक टेस्ट कब हो रहा है तो आपके स्क्रीन पे शो कर रहा होगा, देखिएगा 25 मई को पहला पेपर का एग्जाम हो रहा है, 24 मई को लॉ पेपर का एग्जाम होगा, 27 मई को मैथ्स का होगा और 29 मई को सीरीज टू का मैं बात कर रहा हूं, 29 मई को आखिरी पेपर इको का एग्जाम होगा। तो ये रहा सीरीज टू का शेड्यूल, आपके स्क्रीन पे भी शो कर रहा होगा। तीसरा सीरीज, अब ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा ICAI का कैसा डिसीजन है तीन सीरीज करवाने का। मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा डिसीजन है, क्योंकि आप लोगों को ज्यादा प्रैक्टिस करने का मौका मिलेगा, ज्यादा आप फुल पोर्शन टेस्ट दे पाओगे। तो अब तीसरा सीरीज का बात किया जाए तो कब से स्टार्ट हो रहा है, तो सीरीज थ्री मॉक टेस्ट का स्टार्ट होगा 5 जून 2024 से। सीरीज उसका दूसरा पेपर कब से स्टार्ट होगा, 7 जून को दूसरा पेपर होगा, 10 जून को तीसरा पेपर मैथ्स का और 12 जून को आखिरी पेपर इको का होगा। अब बच्चों ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, जो लोग भी सीरीज वन कंप्लीट कर चुके हैं अच्छी बात है, नहीं किए हो प्लीज सीरीज वन को कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि तीन सीरीज होने वाला है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे एक भी सीरीज का एग्जाम नहीं देंगे और वो एग्जाम में अपीयर करेंगे, वो बच्चे सबसे बड़ा मिस्टेक करने वाले हैं। आपके बेनिफिट के लिए बोलते हैं, मैं न्यूज अपडेट इतनी रात को कर रहा हूं, अपने लिए नहीं कर रहा हूं, कि ताकि आप लोग जो बच्चे सीरीज वन नहीं कंप्लीट किए हैं, आपके पास कम से कम टारगेट होना चाहिए कि 22 मई से दूसरा सीरीज स्टार्ट हो रहा है, तो क्या हम 20-21 तक पहला सीरीज को कंप्लीट कर सकते हैं? जवाब होना चाहिए हाँ, कर लीजिए कंप्लीट, ताकि आपके लिए अच्छा होगा। उसके बाद सीरीज टू का एग्जाम दीजिए, तब जाकर के सीरीज थ्री का एग्जाम दीजिएगा। अगर बच्चों आप टाइम पे कंप्लीट नहीं करते हो, आरओ से पीछे रह जाओगे। सिंपल सा बात है, 25% में आना या 75% में आना, approx passing percentage CA Foundation का तो 25% होता है, तो वो आपके हाथ में है। जो बच्चे 75% में रहते हैं, ज्यादातर बच्चे का यही स्थिति होता है कि वो मॉक टेस्ट का एग्जाम आरटीपी सॉल्व ही नहीं करते हैं, तो कैसे आप आओगे? मैं बार-बार अपडेट करता हूं, ये इतना इंपॉर्टेंट है ना कि इस न्यूज को स्किप नहीं करना चाहिए, आप सभी को पता होना चाहिए। और सीरीज टू जब स्टार्ट हो रहा है उसका सारा क्वेश्चन पेपर आप दो तरीके से, सीरीज टू हो या सीरीज थ्री हो। कुछ बच्चे का मेरे पास डाउट आ रहा था कि वो मुझसे पूछ रहे थे सीरीज वन वो फिजिकल मोड में नहीं दिए, क्या सीरीज टू या सीरीज थ्री दे सकते हैं? टोटली आप पे डिपेंड करता है। दो तरीके से अपीयर कर सकते हो इस एग्जाम में। कैसे अपीयर कर सकते? पहला तरीका क्या है कि आप चाहो तो घर बैठे क्वेश्चन पेपर ऑफिशियल वेबसाइट पे आएगा शेड्यूल डेट को, आपको डाउनलोड करना है ऑफिशियल वेबसाइट से, खुद से सॉल्व करना है। 48 आवर्स के बाद सजेस्टेड आंसर शीट रिलीज हो जाएगा। उसको क्या करना, देख करके खुद से सजेस्टेड आंसर को देखना, खुद का पेपर खुद से चेक करना, ठीक है। ये पहला तरीका हो गया। दूसरा तरीका क्या हुआ, दूसरा तरीका आप रजिस्टर्ड कर सकते हो मॉक टेस्ट के लिए। जैसे कि पर पेपर पचास रुपया, सौ रुपया, दो सौ रुपया चार्ज होता है, ब्रांच टू ब्रांच डिफर करता है। अभी फिजिकल मोड के लिए जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। जैसे ही ये स्टार्ट होगा रजिस्ट्रेशन, मैं वीडियो बना करके आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा, वो भी सबसे पहले इन्फॉर्म करूंगा। तो अभी तक चैनल पे नए हो और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज बच्चों सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि सीए रिलेटेड सबसे पहले Chartered Studies अपडेट करता है। तो फिजिकल मोड के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना, डाउट आ सकता है तो मैं वीडियो भी बना दूंगा, आप लोग रिलैक्स रहे जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा तो। वैसे B O S activity dot I C A I dot O R G के वेबसाइट पे जाइए, अपना registration number, date of birth लिखिए और रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। लेकिन बच्चों जैसे ही स्टार्ट होगा तो मैं एक लाइव डेमो वीडियो भी बना दूंगा, तब तक करो, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और बच्चों को पता चलना चाहिए कि इस बार तीन मॉक टेस्ट सीरीज हो रहा है। हम ऐसा नहीं सोच के बैठे कि दो सीरीज देना है, अभी तक सीरीज वन कंप्लीट नहीं हुआ है तो सीरीज वन को जून के मंथ में कंप्लीट करेंगे स्टार्टिंग में, और सीरीज टू को जब एग्जाम स्टार्ट होने वाला होगा उस समय कंप्लीट कर लेंगे। ये गलती नहीं, तीसरा भी सीरीज हो रहा है, तो ये सब चीज मिस्टेक करोगे आप औरों से पीछे रह जाओगे। मजाक नहीं कर रहा हूं, जितना आप पीछे जाओगे ना उतना पास करने का आपका चांस कम बनेगा। डरा नहीं रहे हैं लेकिन पहले से अलर्ट कर रहे हैं, समझो बात को। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि मेरा कोई बुक ले लो, नहीं मैं बोल रहा हूं आप प्लीज टाइम से बस अपना पेपर दे दो, सिंपल सा बात है। और हाँ, कोई एडिशनल डाउट है तो कमेंट बॉक्स ओपन है, वहां पे पूछ सकते हो। एक और बात, ये तीन सीरीज हो रहा है, इसके बारे में आपका क्या राय है, अच्छा डिसीजन है, गलत डिसीजन है, प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और फेस का वीडियो कैसा रहा ये भी कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक चीज बताना भूल गए थे, जैसे कि जो लोग फिजिकल मोड में देंगे तो उनको ब्रांच पे क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, लेकिन जो लोग वर्चुअल मोड में ऑनलाइन देना चाहते हैं तो वो चाहे तो ऑफिशियल वेबसाइट से क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे जैसे ही क्वेश्चन पेपर रिलीज होगा मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, जैसे ही आंसर शीट रिलीज होगा मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। दो मिनट के अंदर में आप लोग क्यों बार-बार जाओगे वेबसाइट पे, डाउनलोड करोगे लॉगिन करके, सिंपल सा बात है, टेलीग्राम चैनल से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। कैसे ज्वाइन करना, डाउट आ सकता है ना, तो टेलीग्राम पे सर्च करना है Chartered Studies और ज्वाइन कर लेना है, या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में आपको कोई एडिशनल डाउट है, मुझसे बातें करना चाहते हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कहाँ पे, Chartered Studies के इंस्टाग्राम पे, और इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या इंस्टाग्राम पे सर्च कर लो Chartered Studies. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.